इन्वर्जन का मतलब है किसी चीज को करना अपसाइड डाउन, जैसा कि आपके साथ होता है रोलर कोस्टर में। मेट्रिसेस उन पर नहीं बैठ सकते, लेकिन उनके पास हैं दूसरी चीजें, जैसे डिटर्मिनेंट्स, एडजॉइंट और सिंगुलर या नॉन सिंगुलर मेट्रिसेस, जो हेल्प कर सकती हैं उनको कुछ ऐसे ही करने में। हम आपको इसलिए ये चीजें सिखा रहे हैं क्योंकि स्टूडेंट्स हम आपको प्रिपेयर कर रहे हैं एक ऐसी चीज के लिए जिसमें इस्तेमाल है तमाम टर्मिनोलॉजीज और मेथड का, वो है इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स। तो चलें एक तरीका बताता हूं इसे मालूम करने का, जो है इस्तेमाल करके एडजॉइंट। इस दौरान आप देखेंगे कि जो कुछ भी आपने हमसे अब तक सीखा है वो आएगा हमारे यूज में। चलें शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज, जरा नजर डालिए फॉर्मूला पे। मैं इसे लिखे रहने दूंगा अपने रेफरेंस के लिए। अगर M एक स्क्वायर मैट्रिक्स है तो फिर इनवर्स M का होगा adjoint of M divided by determinant of M। अगर M है A, B, C, D, तो फिर इसका एडजॉइंट हमें मिलेगा ऐसे कि इंटरचेंज करेंगे डायगोनल एंट्रीज को और चेंज करेंगे साइंस दूसरी एंट्रीज के, और डिटर्मिनेंट हमें मिल सकता है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके इन दोनों को माइनस करेंगे इन दोनों से, जो होगा A B minus B C। लेकिन ये होना चाहिए नॉन जीरो, जो होगा नॉन सिंगुलर। वाई? क्योंकि हम जीरो को नहीं रख सकते डिनोमिनेटर में। नीचे की तरफ जो भी होता है अपॉन जीरो के, वो मैथमेटिक्स में अनडिफाइन होता है। इसी वजह से हम सिर्फ मालूम कर सकते हैं इनवर्स नॉन सिंगुलर मैट्रिसेस का। चलें सॉल्व करते हैं एक एग्जाम्पल। यहां हमारे पास है टू बाय टू मैट्रिक्स ए। हम ढूंढने वाले हैं इसका इनवर्स और हमने पहले ही डिस्कस कर दिया है इसका फॉर्मूला। उसे इस्तेमाल करने के लिए हमें मालूम करना है एडजॉइंट और डिटर्मिनेंट ए का। हाउएवर, आपको हमेशा मालूम करना चाहिए डिटर्मिनेंट पहले, क्योंकि अगर वो हुआ जीरो तो कैलकुलेट नहीं किया जा सकता इनवर्स, और फिर हमें वहीं रुक जाना चाहिए क्योंकि ये हमारा बहुत टाइम बचाएगा। यहाँ डिटर्मिनेंट ए का होगा two into negative three minus one into negative one, और इससे हमें मिलता है फाइव। ये तो इक्वल नहीं है जीरो के, तो इसका मतलब है मैट्रिक्स ए नॉन सिंगुलर है। तो हम इनवर्स को ढूंढना कंटिन्यू करेंगे।
एडजॉइंट के लिए लेंगे मैट्रिक्स ए दोबारा, स्वाइप कर देंगे डायगोनल एंट्रीज और चेंज कर देंगे साइंस दूसरी एंट्रीज के। अब जबकि हमारे पास दोनों हैं, डिटर्मिनेंट और एडजॉइंट, इन्हें हम रखेंगे फॉर्मूला में। ये नेगेटिव फाइव जो नीचे है डिवाइड करेगा पूरा मैट्रिक्स। इसका मतलब वो डिवाइड करेगा हर इंडिविजुअल टर्म जो इस मैट्रिक्स के ऊपर है। जब रखेंगे हम नेगेटिव फाइव हर नंबर में, तो हम देखेंगे कि कोई भी नंबर नहीं हो सकता मजीद डिविजिबल और डेसिमल वैल्यूज हैं अनडिजायरेबल, तो हम इन्हें ऐसे ही छोड़ देंगे। ये है आपका फाइनल मैट्रिक्स जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है इनवर्स ऑफ ए। लेकिन हम कैसे श्योर हैं कि ये मैट्रिक्स है एक्चुअली मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स और इस मैट्रिक्स के साथ नहीं है कोई भी रैंडम नंबर्स।
और इस मैट्रिक्स के साथ कोई भी रैंडम नंबर्स नहीं है।
याद है ये relation A into A inverse equals to A inverse into A equals to A। इसके इस्तेमाल से वेरीफाई कर सकते हैं अपना क्लेम। सिर्फ फोकस रखें इस पर, A into A inverse equals to I part. जो मैट्रिक्स हमने ढूंढा है अगर एक्चुअली वो है इनवर्स ऑफ ए, तो फिर A by the inverse of A ये हमें यूनिट मैट्रिक्स देगा। देखते हैं, हमारे पास ए है यहां पर और इनवर्स ऑफ ए है यहां। मल्टीप्लाई करेंगे फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम से, फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से, सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से और आखिर में सेकंड रो को कर देंगे सेकंड कॉलम से। सॉल्व करें फ्रैक्शंस और आपको मिलेगा वन ज़ीरो ज़ीरो वन, जो इनफैक्ट आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। वेरीफाई करके रिलेशनशिप हमने चेक किया कि ये मैट्रिक्स एक्चुअल में इनवर्स ऑफ ए है। इस लेसन में आपने सीखा कि कैसे ढूंढते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स स्क्वायर मैट्रिक्स का, वो भी एडजॉइंट इस्तेमाल करके। आपने ये भी सीखा कि उसका रिजल्ट कैसे मालूम करना है कि ये करेक्ट है। बस यही कुछ था इस लेसन में। आपसे मिलूंगा अगले लेसन में।